सोनु निगम ट्वीट की कॉंट्रोवर्सी ने बड़ा ही भयंकर रूप ले लिया है सोनु के अजान के कारण उठने पर जो ट्वीट था उसने बवाल मचा दिया है और हर कोई या तो सोनु के साइड है या तो उसके खिलाफ उन्हों ने कहा कि उन्हें लाउट स्पीकर से प्रॉब्लम है अजान से नहीं फिर भी उनकी बातों को गलत धंग से लिया जा रहा है सोनु ने अपने इंटेंशन को क्लियर करने की कोशिश की यहां तक की जब वेस बंगॉल के एक मौलवी को उनकी बात पसंद नहीं आई और फत्वा जारी किया तो सोनु ने खुद अपना सर मुंडबा लिया और मीडिया के सामने आए लेकिन उनके लाग कोशिशों के बावजूद भी चीजे समहाली नहीं जा रही है और अब उनकी ट्वीट के कारण उजैन में दो लोग चाकू से जखमी हुए और उन्हें अस्पताल पहुचाया गया यह इसी नहीं हुआ क्योंकि शिवम राय ने फेस्बुक पर सोनु को सपोर्ट किया और फिर टकरार शुरू हुए जिसके बाद कुछ लोगों ने उनका पीछा किया और जखमी किया शिवम कैसे तो भी अपनी जान बचा कर भाग गए लेकिन शिवम के दो दोस्तों को काफी मार पिटी बाद पे बवाल हुए इस घटना पे आपकी क्या राय है हमें जरूर पताए झाल